कि मुल्क है जिस्म जान हिंदी है, मेरे भारत की शान हिंदी है, एकता की मिसाल हिंदी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर, और आज मैं इस खबर को लेकर आया हूँ। ये खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है साहित्य संवर्धन यात्रा से, जो कि अभी-अभी ओमान में संपन्न हुई है। और हमारे साथ मौजूद हैं मीनाक्षी मीनल जी, कवयित्री हैं। और मैं बता दूं कि ये अखिल भारतीय साहित्य परिषद से जुड़ी हुई हैं। और एक बात जो मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूं कि साहित्य को लेकर इतनी सजग हैं कि इनका जो नाम है ना, आप मैं बता दूं कि देश स्तर पर है और कई सारे कार्यक्रमों में आपने इन्हें देखा होगा। और आज हम इनसे रूबरू कराकर जो साहित्य संवर्धन यात्रा की जो, जो बातें हैं उन बातों को आपके बीच लाना चाहते हैं। किस तरह हमारे भारत की जो भाषा है, खासकर हिंदी भाषा है, उसको देश दुनिया उसको अभी अडॉप्ट कर रही है, अभी उसको लेकर सीखने का प्रयास कर रही है, उसको बोल रही है, इस पर बात करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
जी मीनाक्षी जी, हम सबसे पहले अपने दर्शकों के लिए जानना चाहेंगे कि खासकर हिंदी को लेकर लोग रहते हैं कि अंग्रेजी सीखना चाहते हैं कि हम देश दुनिया से जुड़ पाएंगे।
जी। जी।
आज अभी आप साहित्य संवर्धन यात्रा से लौट कर आई हैं, तो कैसा अनुभव रहा हिंदी को लेकर बताना चाहिए?
जी। जी, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि हिंदी पूरी तरह से हिंदी में ही रहा, क्योंकि मैं जब मस्कत गई तो मुझे लगा था कि वहाँ बाहरी ज़ुबान होगी, लेकिन वहाँ उतरते ही एयरपोर्ट पे ही सबसे पहले हिंदी में ही हमारा स्वागत किया गया। वहाँ के अधिकारी लोग जो थे, तो बहुत बहुत अच्छा महसूस हुआ, लगा कि घर से घर तक की ये यात्रा रही। जी।
जी, इस यात्रा में अभी जैसे जानकारी मिली कि 11 लोग ही गए पूरे देश स्तर से, और इसमें बिहार से आप गई हैं और मुजफ्फरपुर से जुड़ी हुई हैं।
जी। जी, जी।
तो ये जो हमारे देश की जो स्थिति है, खासकर साहित्यिक स्तर पर, जो लोगों से आपने स्तर यहाँ से भी मिला, वो कैसा लगा आपको उस यात्रा में?
जी। जी, बहुत ही अच्छा लगा। आ, मैं अकेले ही गई थी, लेकिन प्रतिनिधित्व किया तो समझिए कि पूरा बिहार मेरे साथ था और उसके अलावा पूरे देश भर के साहित्यकार थे। तो एक पूरे जो देश का जो प्रतिनिधि मंडल था वो पूरा भारत देश ओमान की यात्रा पे था।
जी, तो जैसे दर्शकों ने सुना, मैं बता दूं कि 11 लोगों की टीम गई थी और इन्होंने जो वहाँ पर देखा है ना, हिंदी, हिंदी मैं बार बार कहना चाहता हूँ, तमाम दर्शक आप अगर हिंदी में बात करते हैं तो बहुत सौभाग्य की बात है, बेहतर बात है, और इसको सीखिए, समझिए, और देश दुनिया से जुड़ने के लिए अब दूसरी भाषा की विशेष जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा, अभी एक बात और बताइए कि वहाँ आप गए, वहाँ के जो कल्चर में आपने क्या देखा कि हिंदी को लेकर सब लोग सजग हैं, लोग सीखना चाहते हैं, क्या कुछ करना है?
जी, अ, सबकी अपनी जो मूल ज़ुबान होती है ना, वो बहुत ही प्यारी होती है। बावजूद इसके अ, हिंदी को लेके वहाँ बहुत रुझान मिला। सबसे पहली बात तो ये कि वहाँ भारतीय भी बहुत काफ़ी तादाद में वहाँ बसे हुए हैं, तो एक तो वो माहौल, उसके बाद जो वहाँ के ख़ास जो ओमानी नागरिक हैं उनकी ज़ुबान पे भी हिंदी जो है बहुत प्रमुखता से देखने को मिला। तो ये आ, हम लोगों की सफलता तभी तय हो गई थी कि हम संपूर्ण भारतीय भाषाओं के साथ उनसे मिले और संपर्क भाषा के रूप में वहाँ हिंदी प्रबल रूप से है। ऐसा लगता है जैसे भारत का ही कोई बाज़ार हो, भारत का ही कोई आ, कोई जगह हो भारत की तो ऐसा हिंदी का वहाँ प्रसार है।
जी। अच्छा, हिंदी को लेकर जो वहाँ स्थिति जो आपने देखा है, तो बाहर के देशों में जैसे लोगों की मनसा बनी रहती है कि हम दूसरे देश में जाएंगे तो हिंदी को लेकर दिक्कत होगी, और दूसरे दूसरे कंट्री जैसे आपने कहा ओमान की बात, वहाँ ज़्यादातर मुस्लिम भाषा और अरबी भाषा लोग बोलते होंगे, तो इसको लेकर वहाँ का कोई ऐसा सिचुएशन जो आपको लगा हो कि यहाँ हिंदी बेहतर मुझे नजर आई?
जी। हम्म। जी। जी जी। जी। जी, सबसे पहले तो अगर हमारी भाषा नहीं मिलती ना तो वहाँ जो नेह है और प्रेम है, सौहार्द है, वो सबसे प्रमुखता से हावी होती है। और उसके बाद अगर वहाँ सौहार्द मिल गया ना तो हमारी भावनाएं और जो है भाषा का आदान प्रदान हो ही जाता है। तो वो वहाँ खूब देखने को मिला।
जी, कोई घटना जिसकी चर्चा हमारे दर्शकों के बीच करना चाहें?
हाँ, कुछ चीज़ें हम लोग पूर्व की भ्रांतियाँ होती है किसी देश के बारे में, जैसे कि हमें लगता है कि हमारे ही देश में सब कुछ है, सब कुछ बेहतर है या हम सबसे बेहतर हैं। लेकिन जब दूरियां मिटती है, हम एक दूसरे के सभ्यता को, संस्कृति को बहुत करीब से देखते हैं तो बहुत कुछ जो है ना उसमें एक रूपता और जो समरूपता पाई जाती है वो देखने को मिला। वहाँ एक दिन ओमानी साहित्यकारों के बीच में हम लोगों की परिचर्चा थी, तो बहुत कुछ बस देश अलग था, एक भौगोलिक रूप से देश अलग था, लेकिन जो भावनाएं, जो विषय जो होनी चाहिए उसमें बहुत सारी क्षमताएं देखने को मिली, खासकर स्त्री विमर्श पर। मैं स्त्री विमर्श पर केंद्रित चीज़ें ज़्यादा लिखती हूँ, तो वहाँ भी जो हमारी जो ओमानी जो महिला साहित्यकार थी उनसे जो परिचर्चाएँ हुई, तो मैंने कहा कि कहा जाता है कि अरब मुल्कों में बहुत सारे कानून हैं जो स्त्रियों के विपक्ष में हैं, लेकिन वहाँ से जो जानकारियाँ मिली वो अद्भुत थी। महिलाओं को लेकर वहाँ बहुत सम्मान है। वहाँ आज तक ऐसा नहीं है कि महिलाओं से कोई छेड़खानी हो जाए और बचकर निकल जाए। तो कानून अगर सही मायने में देखा जाए ना तो उस देश में जो है वो पूरी निष्ठा के साथ मौजूद है। तो ये चीज़ बहुत बेहतर लगी, बहुत अच्छी लगी। जी।
जी। तो दर्शकों ने जाना है कि इस तरह साहित्य संवर्धन यात्रा से लौटकर जब आई हैं तो ये गदगद हैं और इन्हें लग रहा है कि हिंदी जो हमारी भाषा है वो बहुत ही बेहतर है और देश दुनिया सीख रही है। क्या आप हमारे दर्शकों को कुछ संदेश देना चाहेंगे जो इसमें कि हिंदी को लेकर आप कहें कि आप लोग सजग बने, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं सिर्फ हिंदी ही नहीं, संपूर्ण भारतीय भाषाओं की अपनी एक खूबसूरती है, मैं उस पर ही बात करूंगी। और ख़ासकर हिंदी तो संपर्क भाषा के रूप में बहुत आगे बढ़ रही है, ये गौरवान्वित करने वाली बात है। और मैं चाहूँगी कि इसी तरह ये दिन रात तरक्की करे, हम लोगों की संपर्क भाषा पूरे विश्व पे छा जाए। जी।
जी। तो एक अगर छोटी रचना भी अगर आप हमारे दर्शकों के बीच रहेंगे, चूंकि आप कवित्री हैं, तो कुछ अपनी रचना को हमारे दर्शकों के लेकर चंद लाइन अगर बता पाएंगे हिंदी को लेकर, तो क्या कहना चाहेंगे?
जी। अ, हिंदी को लेकर मैं उर्दू ज़ुबान में कहना चाहती हूँ कि मुल्क है जिस्म जान हिंदी है, मेरे भारत की शान हिंदी है, एकता की मिसाल हिंदी है। धन्यवाद।
तो दर्शकों ने सुना किस तरह अभी बातें हुई है, लेकिन अब मैं आपको बता दूं ये शुरुआत है और मीनाक्षी जी से हमारा संपर्क हुआ, हमने प्रयास किया कि अपनी बात हमारे चौपाल में आकर रखें, हमारे दर्शकों के लिए इन्होंने रखी है। अभी शुरुआत हुई है और आगे आने वाले समय में इनकी और सारी रचनाएं और इनके जो साहित्य को लेकर जो ये सजग हैं उसकी सारी बातें आप तक पहुँचाने का हम प्रयास करेंगे समय समय पर, और इसको लेकर आप Chaupal Samachar से जरूर जुड़े रहें। अगर आज तक Chaupal Samachar के चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे Facebook पेज को भी लाइक करें, instagram को फॉलो कर लीजिए। अगर आप भी कुछ समाज और देश के लिए कुछ बेहतर कर रहे हैं तो हमारा नंबर भी डिस्प्ले कर रहा है, आप हमें संपर्क करें, हम आपके बीच आएंगे और आपकी बात को भी देश दुनिया तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो मीनाक्षी जी, आपने अपनी बात रखी है, बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए आपको।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
जी, जी। दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसके लेकर हम आते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।